अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम दोबारा से शुरू कर रहे हैं किताब के Design Attributes, उस किताब के जो हम सेलेक्ट करने जा रहे हैं दो से चार साल तक के बच्चों के लिए। और अब हम देखेंगे कि उस किताब में विजुअल और ऑब्जेक्ट्स में कौन सी ऐसी क्वालिटीज़ होनी चाहिए जिससे बच्चे किताबों से अट्रैक्टेड हों और उन्हें अपना दोस्त बना लें और उन्हें अपना बेस्ट फ्रेंड बनाएं और उन्हें हमेशा अपने पास रखें और उन्हें बार बार पढ़ना चाहें। तो आज हम ये देखने जा रहे हैं कि विजुअल और ऑब्जेक्ट्स जो किताबों के अंदर मौजूद होते हैं वो बच्चों की लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट में और उनकी क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन को पोस्टर करने में, डेवलप करने में कैसे मदद करती हैं और क्या क्वालिटीज़ हों विजुअल में जिसकी वजह से उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट भी हो और उनकी इमेजिनेशन भी बढ़ती रहे। सबसे पहले हम यही देखेंगे कि लिंग्विस्टिक स्किल्स क्या होती हैं बच्चों की। तो बच्चे एक्चुअली क्या करते हैं कि जब वो एक इमेज को देखते हैं, वो एक वर्बल, एक विजुअल टेक्स्ट को देखते हैं, तो उनके अंदर ज़रूर एक सवाल पैदा होना चाहिए कि इसके अंदर क्या होने जा रहा है। वो इतना इंटरेस्टिंग हो और कुछ ऐसे क्यूरियस क्वेश्चन छोड़े जिससे बच्चों के जहन में वो सवालात मौजूद हों। सो विजुअल्स कब ऐसा कर सकते हैं कि बच्चों के जहन में इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस छोड़ें जिन्हें वो फाइंड आउट करना चाहते हैं, अगर वो क्लियरली ड्रॉ किए गए हों, पेंट किए गए हों, वो अंडरस्टैंडेबल हों, बच्चों की उम्र के मुताबिक हों, सिंपल हों और वो नोटिसेबल हों, यानी पेज पे वो इस तरीके से आएँ कि उसको आप नोटिस कर सकें डायरेक्टली और बच्चे जो हैं वो उसके एक्शंस को, उस जो है उसके बिहेवियर को समझ सकें कि ये एक्चुअली हमारा कैरेक्टर या जो ये विजुअल है ये क्या करने जा रहा है और ये क्या कर रहा है। आ, इसके लिए ज़रूरी है कि आप विजुअल एलिमेंट्स के दरमियान एक यूनिटी क्रिएट करें। क्या है विजुअल एलिमेंट्स? वही जो हमारे पास एक ड्राइंग के और आर्ट के एलिमेंट्स होते हैं। एलिमेंट्स ऑफ डिज़ाइन हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ डिज़ाइन हैं, जिनमें लाइंस हैं, कलर है, स्पेस है, पैटर्न है, डायमेंशन है। जब हम इनके दरमियान यूनिटी लाते हैं, एक परफेक्ट, एक सिंपल, एक नोटिसेबल ड्राइंग और in the form of a visual हम किताब लेआउट में बच्चों के सामने रखते हैं जो बच्चों की नेचर के मुताबिक हो, उनकी उम्र के मुताबिक हो, इतनी सिंपल बनाई गई हो कि वो उसको समझ सकें और इतनी इंटरेस्टिंग बनाई गई हो जो उनके इंटरेस्ट को ट्रिगर कर सके। सो, अगली चीज़ आ जाती है कि बच्चों की इमेजिनेशन को विजुअल्स और ऑब्जेक्ट जो हैं कैसे ट्रिगर करते हैं और कैसे डेवलप करने में मदद करते हैं। सो, वो चीज़ें जो क्रिएटिव होती हैं, एक्सप्लोरर होते हैं बच्चे, डायनामिक होते हैं और वो क्या चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि कहानी के अंदर एक ऐसा एडवेंचर हो जिसमें ना सिर्फ वो कैरेक्टर उस एडवेंचर पे निकले बल्कि उस कैरेक्टर में वो अपने आप को देखते हैं। वो ये समझते हैं कि अब मैं एक एडवेंचर पे निकल रहा हूँ, ये कैरेक्टर से अपने आप को रिप्लेस कर लेते हैं।
और इसीलिए वो बड़े एंथुजियास्टिक होते हैं मिस्ट्री से और बड़े सिंसियर होते हैं। सिंसियर का मतलब ये है कि वो ऐसे अपने इमोशंस को एक्सप्रेस होता देखना चाहते हैं किताबों में जो रियलिटी में होते हैं, और ना कि ऐसे एक्सप्रेस किया जाए जैसे कि बड़े करते हैं जो कि ऑलरेडी लर्न कर चुके होते हैं और उनके अंदर इमोशनल रेगुलेशन आ चुकी होती है। सो दे आर सिंसियरली, अगर वो किसी चीज़ को पसंद करते हैं तो वो कहते हैं आई लव इट, और विद सिंसेरिटी अगर उन्हें कोई चीज़ पसंद नहीं होती तो वो कहते हैं हमें ये बिल्कुल पसंद नहीं है। So this is a very important element in the visual and children books जो इस उम्र के बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। सो, ये बच्चे क्या करते हैं, ये बच्चों के साथ जब पेरेंट्स या टीचर उस कहानी को डिस्कस करते हैं, उसको सुनाते हैं, तो वो अपनी इमेजिनेशन की दुनिया को कहानी की इमेजिनेशन की दुनिया में मर्ज करते हैं और थिंकिंग शुरू करते हैं और अपनी कहानी बनाना शुरू करते हैं। तो हमारे सामने क्या चीज़ है यहाँ पे, क्या नेसेसरी एलिमेंट्स होने चाहिए विजुअल्स के अंदर जो कि इमेजिनेशन को और लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट को ट्रिगर करें। आपकी विजुअल स्मूथ होनी चाहिए, कर्व इंटेंडेड राउंडेड लाइंस के अंदर मौजूद होनी चाहिए, कंट्रास्ट ब्राइट कलर में होनी चाहिए, ऑब्जेक्ट एंटिटीज़ जो हैं डिफरेंट साइजेस में होनी चाहिए, एक साइज़ की नहीं होनी चाहिए, और कुछ इस किस्म से लेआउट हो कि जो आपका मेन कैरेक्टर है वो प्रोमिनेंट हो, उसके ऊपर सीधे पॉइंट आउट हो रहा हो एक विजुअल एलिमेंट। दूसरी चीज़ ये होनी चाहिए कि जो भी सरफेस है किताब की उसमें थोड़ी रियलिटी का टच नज़र आना चाहिए। Shapes depicting sentimental situations and actions और आपके पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट होने चाहिए, एनिमेटेड एंटिटीज़ होनी चाहिए जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो बच्चों की अटेंशन को अपनी तरफ ट्रिगर करती हैं। Thank you so much.